नमस्कार आप देख रहे हैं जन्ता टीवी और मैं हूँ आपके साथ मनीशा सिंग बुलिटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी जानकारी के साथ बड़ी खबर आ रही है सामने तर्की में आज सुभा शक्ति शाली भुकम्प के जड़के महसूस किये गए है जी हाँ बताना चाहेंगे शारो तरफ तबाही का मंजर देखा जा रहा है और अब तक फुल दस लोगों की मौत की खबर सामने आ चुकी है तो शक्तिशाली भुकम के जटके टर्की में महसूस किये गए ताश के पत्नों की तरह इमारते डैती हुई नजर आई जिसमें से पाँच लोग उस्मानिया और पाँच लोग सन्ले उर्फा में मारे गए हैं टर्की में अडाना शहर में 17 मंजिला और 14 मंजिला इमारते डह ग ही है भुकम के बाद तर्की ने अंतराश्ट्रिस सहायता की भी अपील की है और तर्की के साथ सीरिया में भी भुकम के तेज जटके महसूस किये गए हैं सीरिया में भी भुकम से बड़े नुकसान की आशंका जताई जा रही है और तर्की में भुकम के बाद हाई ऐलर्ट दिया गया है सोशल मीडिया पर इसके बाद कई वीडियो भी सामने आ रहे हैं और इन वीडियो में भुकम से हो रहे हैं नुकसान को साफ तोर पर देखा जा सकता है तस्वीरें आपके सामने हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस भुकम से कितना नुकसान हुआ है तर्डक्षिन तर्की में भारी नुकसान की आशंका जताई जा रही है भुकम के चलते कई इमारते गिर गई है अब तक दस लोगों की मौत हो चुकी है तो भुकम से भारी नुकसान की जो तस्वीरें है वो भी आपके सामने है मलबे में अभी भी कई लोग दबे होने की आशंका है और तर्की में हाई एलर्ट को घोशित कर दिया गया है अंतराश्ट्री सहायता की तर्की द्वारा अपील की जा रही है वहीं सीरिया में भी बड़े नुकसान की आशंका जताई गई है करीब 7.8 तीवरता का भुकम पाया और भुकम के गंजिया टोप में भुकम के जट के महसूस किये गए तो आपको बताना चाहेंगे कि तेज भुकम के जट को रेपूरे टर्की और सीरिया को हिला कर रख दिया है करीब 7.8 मापी गई है भुकम की तीवरता और जिस तरह से भुकम के बाद की जो तस्वीरे हैं भी आपके सामने हैं और इन तस्वीरों को देखकर आप साफ तोर पर अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां पर कितना भारी नुकसान हुआ है